हाँ तो hello my dear friends and students, आज मैं आप लोगों को ये बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ मेंसुरेशन बताने जा रहा हूँ। इसका पहले मैंने आपको फर्स्ट वीडियो मेंसुरेशन पर आधारित बताया था, जो कि बेसिक कॉन्सेप्ट ही था। उसमें जो था, उसमें जो है क्षेत्रफल और परिमिति कैसे निकालेंगे किसी भी क्षेत्र का, वही बताया था। आज भी मैं आप लोगों को एरिया एंड पेरीमीटर्स बताने जा रहा हूँ, जो कि ट्रायंगल से संबंधित है। तो ट्रायंगल से संबंधित है, मैंने अगले वीडियो में आपको बताया था कि भुजा के विचार से त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं, समबाहु त्रिभुज, समद्विबाहु त्रिभुज और विषमबाहु त्रिभुज। और तीनों त्रिभुजों का क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं और उसका परिमिति कैसे निकालते हैं उसको मैं बता दिया हूं। आप देखना चाहते हैं तो पीछे का वीडियो अवश्य देखें। आज मैं आप लोगों को ये जो है क्या कहते हैं, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालते हैं वो बताने जा रहा हूं। और सबसे पहले आपको बता दूं कि समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं, जिसे राइट एंगल ट्रायंगल। तो समकोण त्रिभुज जो है, जिस त्रिभुज का एक कोण समकोण यानी 90 डिग्री हो उसे हम समकोण त्रिभुज कहते हैं। दोस्तों तो आप समझ गए होंगे कि समकोण त्रिभुज किसे कहते हैं। जिस त्रिभुज का एक कोण 90 डिग्री हो उसे हम समकोण त्रिभुज कहते हैं। और एक होता है समकोण समद्विबाहु त्रिभुज। समकोण समद्विबाहु त्रिभुज जिस त्रिभुज की दो भुजाएं बराबर हो और उसके बीच का कोण जो हो 90 डिग्री हो तो उसे हम iso iso isosceles right angle triangle यानी समद्विबाहु समकोण त्रिभुज कहते हैं दोस्तों। तो जैसे जैसे मान लो ए बी सी एक त्रिभुज है जिसमें कि कोण बी जो है हमारा 90 डिग्री है, तो ये ऑल इन ऑल क्या है, ये हमारा ए बी सी एक समकोण त्रिभुज हुआ। अब दोस्तों इसमें यह देखना है कि समकोण त्रिभुज में क्या होता है, लंब, परपेंडिकुलर, बेस, आधार और कर्ण, हाइपोटेनस, तीन चीज होता है जो कि बाद में उस पर आधारित फॉर्मूला होता है। तो सबसे पहले चलते ये जानते हैं कि लंब कौन सा होता है। तो समकोण में जो खड़ी भुजा होता है वो होता है हमारा लंब, यानी उसको बोलते हैं पी। पी मीन्स परपेंडिकुलर, यानी वो होता है हमारा लंब। और जो परिभुजा होती है, जो जो नीचे तरफ की भुजा होती है वो होता है बेस, यानी कि बी, यानी वो क्या हो गया हमारा आधार। और और समकोण के सामने की भुजा जो होती है वो होता है हमारा कर्ण। तो दोस्तों इसमें यह देखना है कि कर्ण जो है हमारा ए सी है, आधार जो है हमारा क्या है बी सी है, और क्या कहते हैं लंब जो है यहाँ पर ए बी है। ठीक है, तो सबसे पहले हम देखो area of right angle triangle बराबर होगा एक बटे दो गुना आधार गुना ऊंचाई। तो एक बटे दो गुना आधार गुना ऊंचाई, तो यहाँ पर त्रिभुज ए बी सी में जो है हमारा आधार क्या है, ए है, और ऊंचाई क्या है, सी है। तो यहाँ पर हम क्या लिख देंगे, एक बटे दो गुना ए गुना सी।
उसके बाद perimeter perimeter of right angle triangle equal to क्या हो जाएगा हमारा, लंब प्लस आधार प्लस कर्ण, यानी लंब प्लस आधार प्लस कर्ण क्या हो जाएगा हमारा, लंब हो गया सी प्लस आधार ए और उसके बाद कर्ण क्या है बी, यानी टोटल मिलाकर क्या हो जाएगा हमारा A plus B plus C. तो दोस्तों ये हमारा जो है समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे और उसका परिमिति कैसे निकालेंगे उसको हम जानें। तो अब इसके बाद एक टॉपिक पर हम जाते हैं कि आपको हम बताए थे अगले वीडियो में कि भुजा के विचार विचार से जो है त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। आप बता रहे हैं कि कोण के विचार से जो है त्रि, त्रिभुज तीन प्रकार के होते हैं। कोण के विचार से according to angle there are three types of triangle. First में है सम, क्या कहते हैं, समकोण त्रिभुज। समकोण त्रिभुज जो आपको पहले हम बता दें जिस त्रिभुज का एक कोण समकोण यानी 90 डिग्री हो वो हमारा होता है समकोण त्रिभुज। और दूसरा होता है अधिक कोण त्रिभुज, यानी जिस त्रिभुज का एक कोण जो है 90 डिग्री से बड़ा और 180 डिग्री से छोटा हो वह त्रिभुज क्या होगा हमारा अधिक कोण त्रिभुज। एज फॉर एग्जांपल हम जैसे ये फिगर बनाते हैं यहाँ पर इस टाइप से, मान लो ए बी और सी, तो यहाँ पर कोण बी जो है वो 90 डिग्री से देखो बड़ा है और क्या है 180 डिग्री से छोटा है, यानी कि ये कोण बी जो है, कोण बी इक्वल टू क्या है 90 डिग्री से बड़ा और 180 डिग्री से छोटा। तो ऐसे त्रिभुज को हम क्या कहेंगे, अधिक कोण त्रिभुज, अधिक कोण त्रिभुज। और तीसरा आता है न्यून कोण त्रिभुज, यानी जिस त्रिभुज का जिस त्रिभुज का प्रत्येक कोण 90 डिग्री से छोटा हो वह त्रिभुज क्या होगा, न्यून कोण त्रिभुज होगा। जैसे समबाहु त्रिभुज में देखो, समबाहु त्रिभुज में प्रत्येक कोण जो है 60 डिग्री के बराबर होता है, जो कि 90 डिग्री से छोटा है, तो वह त्रिभुज हमारा क्या कहलाएगा, कोण के विचार से न्यून कोण त्रिभुज। यानी न्यून कोण त्रिभुज का फिगर हम इस टाइप से बना सकते हैं। जैसे मान लो ए बी सी और कोण ए मान लो यहाँ पर हमारा कितना है 60 डिग्री, ये भी है, ये भी 60 डिग्री है और ये भी 60 डिग्री है। कहने का मतलब ये तीनों कोण जो है कितना 60 डिग्री 90 डिग्री से कम है, तो वो हमारा त्रिभुज क्या होगा, न्यून कोण त्रिभुज। और इस तरह के त्रिभुजों का हम क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे, इस त्रिभुज प्रकार के त्रिभुजों का क्षेत्रफल निकालने के लिए A B plus B C plus A C, यानी हम तीनों भुजा क्या कहते हैं, क्षेत्रफल कैसे निकालेंगे। क्षेत्रफल निकालने के लिए सबसे पहले जैसे ए के सामने की भुजा ए, बी के सामने की भुजा बी और सी के सामने की भुजा सी, तो उस तरह से सबसे पहले हम लिखेंगे एरिया इक्वल टू हो जाएगा अंडर रूट, इस टाइप से निकालेंगे S into S into S minus A into S minus B into S minus C, जहाँ पर जो एस बराबर हमारा क्या है A plus B plus C by two. कहने का मतलब है कि इस तरह के त्रिभुजों का क्षेत्रफल निकालने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले त्रिभुज की अर्ध परिमिति यानी एस का वैल्यू हम निकालेंगे और एस का वैल्यू निकालने के बाद जो है area of triangle equal to होता है, जो कि हीरोन्स के सूत्र पर आधारित है, under root S into S minus A into S minus B into S minus C. इसी में हम जो है एस और ए बी सी का वैल्यू लग करके उसका हम क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। और यदि समकोण त्रिभुज हो तो समकोण त्रिभुज के लिए हमें जो है मेन फार्मूला है एक बटे दो गुना आधार गुना ऊंचाई, उससे हम क्षेत्रफल निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को जो है राइट एंगल ट्रायंगल के बारे में बताया और इसके बारे में आ, और कुछ सम इम्पोर्टेंट तथ्य बताने जा रहा हूँ जिसको आप ध्यान से देखिएगा। हाँ तो दोस्तों ये जो है राइट एंगल ट्रायंगल जो है इस पर संबंधित जो इस पर आधारित जो है कुछ इम्पोर्टेंस फार्मूला है। किस पर, जैसे कर्ण हो गया, ये हमारा आधार हो गया बी और ये हो गया लंब। तो ये जैसे मान लो कि ये हमारा लंब यदि लंब इक्वल टू क्या हो, पी हो, लंब क्या हो, पी हो। उसके बाद आधार, आधार यदि बी हो और क्या कहते हैं कर्ण, कर्ण को यदि हम एच मानते हैं तो यहाँ पर क्या होता है हमारा एच बराबर एच स्क्वायर बराबर हो जाएगा हमारा P square plus B square. दोस्तों ये ध्यान देने वाली बात है, एच स्क्वायर बराबर होता है हमारा P square plus B square. यहाँ पर एच क्या है, कर्ण, यानी कर्ण स्क्वायर बराबर क्या होगा, लंब स्क्वायर जोड़ आधार स्क्वायर, ठीक है। या, या यदि एच बराबर हम लिखेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा under root P square plus B square हो जाएगा। अब जो है इसी से हम यदि पी स्क्वायर का वैल्यू निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे, पी स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा H square minus B square, H square minus B square.
या पी बराबर क्या हो जाएगा, under root H square minus B square. उसी तरह से यदि हम क्या यहाँ पर क्या निकालें, यहाँ पर क्या निकालें हम पी स्क्वायर का वैल्यू, यदि बी स्क्वायर का वैल्यू निकालेंगे तो क्या हो जाएगा हमारा बी स्क्वायर बराबर H square minus P square. तो यहाँ पर यदि ये तो हमारा फर्स्ट फार्मूला हो गया, ठीक है, ये हमारा सेकेंड हो गया, और इसके बाद थर्ड में क्या आता है, यदि बी स्क्वायर का वैल्यू हम निकालेंगे तो वो हो जाएगा क्या, एच स्क्वायर घटा पी स्क्वायर, एच स्क्वायर घटा पी स्क्वायर, या बी बराबर हो जाएगा हमारा H square minus P square, H square minus P square. तो देखो दोस्तों, ये जो है एच स्क्वायर बराबर P square plus B square, ये जो है एक प्रमेय भी है जो कि साबित करने के लिए होता है। तो कभी यदि आपका वीडियो, हम आपके लिए वीडियो बनाएंगे तो ये जो है यानी लंब स्क्वायर, कर्ण स्क्वायर बराबर लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर का वीडियो भी कैसे होता है ये प्रूफ करके आपको हम अपलोड कर देंगे। तो दोस्तों आज इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो के लिए। आप वीडियो को देखिए तो कम से कम उसको लाइक शेयर और सब्सक्राइब अवश्य कीजिए, और जो है प्रैक्टिस प्रैक्टिस प्रैक्टिस, ये ना प्रैक्टिस से ही सब चीज़ संभव है। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you.